हेलो दोस्तों, Organic Poultry Delhi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज इस टॉपिक के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है हमारा Bater palan, quailfarming के बारे में आज हम बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखना और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आने वाली सभी वीडियो आपको टाइम पर मिल सकें, और साथ ही नोटिफिकेशन बेल भी दबा दीजिए।
तो चलिए
दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और स्टार्टिंग से आज बात करते हैं कि मतलब कब हमको चिक्स डालने चाहिए फार्म के अंदर और क्या-क्या स्टेजेस होती हैं, कैसे हमको चिक्स की ग्रोथ चाहिए और कैसे हम उनको क्या-क्या फीड कराएंगे, उस रिगार्डिंग बात करेंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग जो है सीज़न सबसे अच्छा स्टार्ट होता है चिक्स डालने के लिए अगस्त में, जो लोग खाली मीट के लिए फार्मिंग करना चाहते हैं। अगस्त के हम स्टार्टिंग में या फिर अगस्त के सेकंड वीक तक हम अपने फार्म के अंदर चिक्स डाल लें तो ज़्यादा बढ़िया है। इससे क्या होगा कि सितंबर आते आते हमारा चिक्स जो है पूरा अडल्ट हो जाएगा और मीट के लिए रेडी हो जाएगा, तो हमें सेलिंग करने में कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं। दोस्तों, अगस्त में चिक्स डालने का रीज़न ये है कि अगर हम अगस्त में चिक्स डालेंगे तो उससे क्या होगा कि हमारा जो माल है ना वो रेडी होगा सितंबर में, और सितंबर में हमको प्राइस सही मिल जाएगा। सेल तो हमारा अगस्त में भी हो जाएगा, मगर जो हमारी कोयल अगस्त में सेल होगी उसका प्राइस हमको वो नहीं मिल पाएगा जो हमें सीज़न ऑन होने पे यानी कि सर्दियाँ शुरू होने के बाद मिलेगा। सितंबर में इतनी सर्दियाँ शुरू होती नहीं हैं, मगर फिर भी प्राइस इंक्रीज़ होना शुरू हो जाता है। और दोस्तों, जैसे जैसे सीज़न सर्दियों की तरफ चलता जाएगा वैसे ही हमको प्राइस और अच्छा मिलने लगेगा। डिमांड के हिसाब से सारी फार्मिंग होती है ये। अब डिमांड इसकी आती है सर्दियों में, तो सर्दियों में ही हमको इसका प्राइस भी अच्छा मिल पाएगा। यही रीज़न है कि हम अगस्त में चिक्स डाल लेते हैं, जिससे क्या है सितंबर से हमारा सीज़न ऑन होना शुरू हो जाए। और जो फार्मर्स भाई चाहते हैं कि वो ब्रीडर भी तैयार करें और अपने जिनकी खुद की हैचरी है या फिर जो एग के लिए काम करना चाहते हैं, उनके लिए सजेशन ये है कि वो जून या जुलाई के अंदर अपना सेटअप स्टार्ट कर दें, जिससे कि अगस्त आते आते उनके पास जो उनके बर्ड्स हैं वो लेइंग स्टार्ट कर दें और अंडे देना स्टार्ट कर दें। तो जैसा आप सामने देख रहे हैं दोस्तों, ये मेरा एक ब्रीडर सेटअप है। ये जितने भी आपको बर्ड्स दिख रहे हैं, जितने भी quails हैं, ये सारे ब्रीडर हैं जो लेइंग स्टार्ट कर चुके हैं। अब मैंने खुद का सेटअप बनाया हुआ है हैचिंग का भी, तो चिक्स भी मैं अपने कहीं से बाहर से नहीं ख़रीदता, मैं खुद ही हैच करता हूँ। तो इसलिए मैंने चिक्स जो स्टार्ट कर दिए थे वो मैंने डालना स्टार्ट कर दिया था जून से। जून से मैंने बढ़ाते बढ़ाते ये अगस्त तक, अब इस टाइम तक आते आते मैंने करीब, अ, 2000 बर्ड्स जो है मेरे ब्रीडर्स मैंने प्रिपेयर कर लिए हैं, रेडी कर लिए हैं, जिनमें से कुछ ने तो एग्स लेइंग स्टार्ट कर दी है, बाकी कुछ जो है आने वाले टाइम में धीरे धीरे कर देंगे।
तो मेरा एग्स का भी हो जाता है इसमें, और जो अब एग्स जो है मेरे, उनको मैं हैच करके जो चिक्स निकाल रहा हूँ वो मेरे मीट के लिए रेडी हो जाते हैं। तो ये होता है दोस्तों सारा इसका प्रोसीजर। और रही बात अब ब्रूडिंग की या चिक्स डालने के बाद क्या करें क्या नहीं करें, उसके बारे में मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ और एक बार फिर से एक्सप्लेन कर देते हैं कि जब पहले दिन का चिक्स आता है तो हमको उनको गुड़ का पानी पिलाना होता है, जिससे जो उनके स्ट्रेस है वो ही रिलीफ हो जाए, और दूसरी चीज़ जो उनके पेट के अंदर एग योक है वो मेल्ट हो जाए, उनकी, उनको डाइजेशन में दिक्कत ना आए। टेम्परेचर की बात करें तो देखो जी, सात दिन इसका क्रूशियल टाइम होता है। सेवन डेज़ के अंदर हमको उसको अच्छा टेम्परेचर देना होता है जिससे मोर्टेलिटी हमारी बहुत कम हो। थर्टी फाइव के अराउंड हम सेवन डेज़ के अंदर इसका टेम्परेचर मेंटेन करके रखते हैं, जिससे मोर्टेलिटी कम ना हो, बच्चा इकट्ठा ना हो। अगर बच्चे को थोड़ी सर्दी लगेगी या टेम्परेचर कम होगा तो बच्चा क्या है कि जो हमारे चिक्स हैं वो एक जगह इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएंगे। और इकट्ठा होने से प्रॉब्लम जो हमको आने वाली है वो ये है कि जो नीचे चिक्स दब जाते हैं उनकी मोर्टेलिटी हो जाती है, वो बच्चे हमारे मर जाते हैं। तो अगर बच्चे मरेंगे तो फिर तो हमारा नुकसान होना ही है। तो यही रीज़न है कि हम इनको टेम्परेचर एक अच्छा मेंटेन करके रखते हैं। और अभी तो सीज़न क्या नाम है अगस्त का चल रहा है, तो ठीक है, नॉर्मल सीज़न है, ज़्यादा कोई सर्दियाँ नहीं हैं, तो ज़्यादा टेम्परेचर मेंटेन करने में दिक्कत आती नहीं है। मगर जैसे जैसे टाइम सर्दियों की तरफ जाता जाएगा, अक्टूबर नवंबर आएगा, उस टाइम पर हमको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए ब्रूडिंग के टाइम पर। सात दिन के बाद हम धीरे धीरे इनका ब्रूडिंग जो टेम्परेचर है उसको कम कर सकते हैं और धीरे धीरे आकर हम इन्हें नॉर्मल टेम्परेचर पर रखना स्टार्ट कर सकते हैं जब हमारा जब तक रेडी होता है। और दूसरी चीज़ अगर हम बात करें कि इनकी मेडिसिन्स के बारे में, तो quail farming में कोई ख़ास मेडिसिन्स तो हमको चाहिए नहीं होती। बाकी जो है पहले फर्स्ट डे तो हम उनको गुड़ का पानी देते हैं हल्की सी हल्दी मिलाकर, और उसके बाद फिर और तो कुछ मल्टीविटामिन्स और कैल्शियम वगैरह ही देते हैं। और जैसे मेरे पास ये आप दोनों सेक्शन देख रहे हैं, ये सारे ब्रीडर्स हैं, तो इन्होंने जैसे लेइंग स्टार्ट कर दिया तो इनको जो नीड है वो है कैल्शियम की। कैल्शियम के लिए मैं इनको ऑस्टोवेट और विटामिन्स के लिए मैं इनको विमराल देता हूँ, जिससे इनकी जो नीड्स हैं कैल्शियम की और विटामिन्स की वो पूरी हो जाती हैं और ये हेल्दी रहते हैं। और इनके लिए देखिए वैक्सीन की अगर बात करें तो वैक्सीन की हमको quail farming में कोई भी ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि इनको बीमारियां बहुत ही कम लगती हैं।
तो दोस्तों चलिए अब बात करते हैं इनकी फ़ीड की कि हमको इनको फ़ीड कराना क्या है, क्या दाना देना है और कितने दिनों तक कैसे हमको इनको पालना है।
तो दोस्तों जैसे कि हम आ, बात कर चुके हैं पहले भी काफ़ी वीडियोस में कि जैसे ही हमारे पास चिक्स आते हैं तो उनको गुड़ का पानी देने के बाद दो तीन घंटे बाद हम इनको प्री स्टार्टर फीड देना स्टार्ट कर देते हैं। और जैसे हम इनको मीट के लिए रेडी करते हैं तो इनको टाइम लगता है मीट के लिए रेडी होने के लिए थर्टी फाइव से फोर्टी डेज़, पैंतीस से चालीस दिन के अंदर हमारा बर्ड मीट के लिए रेडी हो जाता है। तो प्रॉपर इस टाइम तक मतलब पैंतीस से चालीस दिनों तक हमको सिर्फ इनको प्री स्टार्टर फीड पर ही रखना है। वही फीड ये खाकर रेडी हो जाएंगे और हमको कोई फीड चेंज करने की ज़रूरत है नहीं। और अब बात करें कि जैसे जो ब्रीडर्स रखना चाहते हैं, जो एग के लिए प्रोडक्शन चाहते हैं, तो एग देने के लिए इनको कम से कम टाइम चाहिए होता है sixty to sixty five days, साठ से पैंसठ दिन का टाइम इनको एग लेइंग स्टार्ट करने में लग जाता है। अब एग लेइंग जो स्टार्ट करते हैं तब हमको इनकी फीड प्री स्टार्टर से चेंज कर कर हमको लेयर स्टार्ट करनी होती है। और करने का तरीका ये है कि जैसे ही मान लीजिए हमारे अंडे आना शुरू हो गए, जैसे हमने हंड्रेड हमारे पास ब्रीडर हैं, हमारे पास सौ फीमेल हैं जो हमने एग के लिए रखी हुई हैं, उनमें से बीस परसेंट अंडे आने लगे हैं हमारे पास, जैसे कि बीस अंडा आना शुरू हो गया, तब हमको उनकी फीड चेंज कर देनी है और लेयर पे हमको उनको ट्रांसफ़र कर देना है। इससे पहले हम उसको सभी बर्ड्स को प्री स्टार्टर ही खिलाते रहेंगे। और जो मतलब लोग चाहते हैं कि भाई उनके अंडे जो हैचेबल रहें, उनसे बच्चे भी हम निकाल सकें, तो उसके लिए मेल और फीमेल के रेशो की बात करें अगर, तो चार फीमेल पर हम एक मेल रखते हैं, जिससे हमारी अच्छा एक हैचिंग रिजल्ट आ सके। और इसमें जो हैचिंग रिजल्ट होता है एग्स का, वो जी मैंने तो जो अब तक मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है वो सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट तक ही मिल पाता है, इससे ऊपर मेरे को तो आज तक नहीं मिल पाया है। तो दोस्तों ये था हमारा फीडिंग का सिस्टम सारा। मेडिसिन्स का भी मैं बता चुका हूँ आपको कि मेडिसिन्स हमको कोई ख़ास मेडिसिन्स या वैक्सीन की ज़रूरत होती नहीं है इसके अंदर। जो हमको मेडिसिन्स चाहिए वो चाहिए खाली ब्रीडर्स के लिए, जो <clears throat> जो कि होती हैं क्या नाम है, ओस्टोवेट और विमराल। जब आप ये लेकर आएंगे तो इनकी बॉटल्स के पीछे भी लिखा होता है, मेंशन होता है कि हमको किस क्वांटिटी में देनी है। और मैं बता भी देता हूँ कि जैसे ओस्टोवेट है हमारा कैल्शियम का सिरप होता है, उस सिरप को हमको एक लीटर पानी में एक एम एल देना है और ये कंटिन्यूस हमको तीन दिन तक देना होता है, कैल्शियम भी, और साथ ही में हम विमराल भी मिला सकते हैं। दोस्तों अब quail farming के रिगार्डिंग और भी कुछ क्वेश्चंस हो आपके तो आप मेरे को कमेंट करके आप मेरे से पूछ सकते हैं। मैं अपना नंबर भी डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप मेरे को वहाँ भी कांटेक्ट कर सकते हैं। और जैसे किसी भाई को, किसी फार्मर भाई को हमारे चिक्स चाहिए या फिर अडल्ट बर्ड्स भी चाहिए तो वो भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। एग्स चाहिए, फर्टाइल एग्स, वो भी हम अवेलेबल करा देंगे, हम आपको दे सकते हैं। जिस भी रिगार्डिंग आपको मेरे से कोई भी चीज़ की हेल्प चाहिए हो या किसी चीज़ के बारे में जानकारी चाहिए हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर डाल दूँगा, जिससे आप मेरे से कभी भी कांटेक्ट कर सकें।
और दोस्तों इस टाइम थोड़ा सा डिले हो गया, मैं किसी कारण से वीडियोस नहीं बना पा रहा था, मगर मैं आने वाले टाइम में कोशिश करूँगा कि मैं टाइम टू टाइम सारी वीडियोस बनाता रहूँ और आपको अपना जो एक्सपीरियंस है वो शेयर करता रहूँ। तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन भी दबाई दीजिएगा। और अगर और भी किसी चीज़ के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो प्लीज़ आप मेरे को कमेंट करिए, मैं कोशिश करूँगा कि सभी कमेंट्स का जवाब दूँ और आप तक जो मैं जानता हूँ वो आप तक शेयर कर सकूँ, आपसे सारी चीज़ें मैं आपको बता सकूँ। आने वाले टाइम में दोस्तों मैं एक वीडियो ज़रूर डालूँगा जिसमें मैं आपको ये अपना फार्म का पूरा सेटअप एक पूरी वीडियो के अंदर मैं आपको दिखा सकूँ कि मैंने कैसे कैसे ये सारा सेटअप बनाया है, न्यू न्यू जो मेरा सेटअप है और सारी चीज़ें मैं आपको अच्छे से दिखाऊंगा। एक वीडियो में पक्का आपके लिए बनाऊंगा जिसके अंदर मैं आपको अपना देसी बर्ड्स का सेटअप और इनका बर्ड्स quails का और जो मेरे पास सिल्की हैंस हैं, सिल्की मुर्गियां हैं, उनका भी मैं आपको एक सेटअप के अंदर सब सारी डिटेल्स के अंदर आपको दिखाऊँगा ज़रूर। और अभी कुछ एक ब्रॉयलर के बारे में भी कुछ टाइम पर मैं डालना स्टार्ट कर दूंगा, जिससे आपको ब्रॉयलर फार्मिंग के बारे में भी मैं आपको बता सकूं और अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकूं। Thank you.